Disease where microbes are the immediate cause are called infectious disease. Infectious disease का मतलब वो है जो माइक्रोब्स की वजह से हो। डिजीज़ का मतलब कोई भी इलनेस है हमें हो गई है तो उसके लिए रेस्पॉन्सिबल रेस्पॉन्सिबल अगर माइक्रोब्स हैं तो वो Infectious Disease है। उसे माइक्रोब्स कौन से हैं? वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई, प्रोटोजोआ। तो Infectious Disease का मतलब ये डिजीज़ जो जिसके होने की वजह है virus, bacteria, fungi and protozoa. जैसे कि किस ये जो बैक्टीरिया वायरस है ये कैसे स्प्रेड कर पाते हैं डिजीज़ को, तो एयर कैरी करती है बैक्टीरिया और वायरस को। एयर में बैक्टीरिया वायरस घूम रहे होते हैं। अगर किसी को कुछ बीमारी हो जाए, जैसे कि कॉमन कोल्ड है तो वायरल डिजीज़ है, तो किसी को हो जाए तो वो छींकेगा तो हवा में जाएगी, तो एयर के थ्रू दूसरे को चली जाएगी, ट्रांसफ़र हो जाएगी। तो एयर भी एक मीडियम का काम करती है डिजीज़ को फैलाने में। Air carries bacteria and virus and disease that can cause disease. Food और water can contain bacteria virus can cause disease like typhoid, cholera, hepatitis. ये जो अगर गंदा पानी है उसमें अगर ये बैक्टीरिया है तो ये वाटर के थ्रू भी फैल जाते हैं। जो टाइफाइड है, कोलरा, ये वाटर बॉर्न डिजीज़ है। Disease can be spread by contact of infected person. देखो कुछ अगर इन्फेक्टेड पर्सन है जिससे वो जैसे मान लो स्मॉल पॉक्स हुआ है तो उसके आसपास अगर हम रहेंगे तो हमें भी हो जाएगा, तो वो चीज़ें उस तरह से फैलती हैं। तो डिजीज़ हवा में के थ्रू फैलती हैं, वाटर के थ्रू फैलती हैं और डायरेक्ट कॉन्टैक्ट के थ्रू भी फैलती हैं। Disease can spread by carrying pathogen from one place to another is called vector. Vector का मतलब वो है जो एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक डिजीज़ को लेके जाए। जैसे कि वो है मलेरिया। मलेरिया मच्छर की वजह से नहीं होता, मच्छर उस प्रोटोजोआ को लेके जाता है एक बॉडी से दूसरे बॉडी में, जिसकी वजह से मलेरिया होता है। मलेरिया मच्छर नहीं करता, मलेरिया करता है प्लाज्मोडियम। तो प्लाज्मोडियम जिससे मलेरिया हुआ है उससे खून वो मच्छर ने ले लिया और वो दूसरे को इन्फेक्ट कर देगा, तब दूसरे तक जाता है। तो मच्छर जो है, मॉस्किटो जो है, मलेरिया को फैलाने का काम करता है, उसकी वजह से मलेरिया नहीं होता, प्लाज्मोडियम की वजह से मलेरिया होता है। तो ये वो एक वेक्टर का काम कर रहा है।